Hello friend, welcome to my channel. New pattern में sleeves design बनाने के लिए हमने चकोर शेप में कटा हुआ कपड़ा लिया है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों तीन इंच है। अब हम एक लंबा सा कागज़ लेंगे। कागज़ की लंबाई 10 इंच 8 पॉइंट है और चौड़ाई तीन इंच है। कागज़ को बीच में से ऐसे फोल्ड करके कागज़ के बीच में सीधी लाइन की ऐसे क्रिच बैठा लेनी है। अब ये देखिए, कपड़े को हम फोल्ड करके यहाँ पर लगाएँगे और सिलाई चला लेंगे। ये देखिए, यहाँ किनारे की साइड में सिलाई चलानी है। बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पर लगाएँगे और सिलाई चला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद धागे को कट करेंगे। अब हमें कागज़ के दूसरे साइड में कपड़े को फोल्ड करके ये देखिए यहाँ पर लगाना है। जिस शेप में हमने कागज़ के दूसरे साइड में कपड़े को लगाया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें कागज़ के दूसरे साइड में भी कपड़े को लगाना है। दोनों साइड का हमारा डिज़ाइन एक बराबर में होना चाहिए, ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो गई है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें बीच में से कागज़ को ऐसे कट करना है। दोनों डिज़ाइन को हमें अलग कर लेना है। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। इस कपड़े की चौड़ाई हमने डेढ़ इंच ली है। कपड़े को यहाँ पर ऐसे लगाएँगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। कपड़े को बराबर करते हुए यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को एक बराबर में कट कर लेंगे। फिर ये वाले कपड़े को अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करके ऊपर की साइड से सिलाई चलाएंगे। सिलाई चलाते समय कपड़े को थोड़ा टाइटली खींचिएगा, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। डिज़ाइन को उल्टा करके यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से जो दूसरा हमारा डिज़ाइन है उसमें भी हमें ऐसी पतली पाइपिंग बना लेनी है। अब हम दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करने के लिए एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े के ऊपर हम डिज़ाइन को ऐसे लगाएंगे और यहाँ से सीधी सिलाई चला देंगे।
यहाँ पर हमें सिलाई को स्टॉप करना है और कपड़े को ऐसे घुमाकर जो हमारा दूसरा डिज़ाइन है इसे यहाँ पर लगाकर ज्वाइंट करना है। अब हम दूसरे डिज़ाइन के ऊपर भी सिलाई चला देंगे। इस तरीके से आप दोनों डिज़ाइन को इजीली अच्छे से ज्वाइंट कर सकते हैं। यहाँ से हम धागे को और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। इस तरीके से डिज़ाइन को तैयार करने के बाद ये देखिए, यहाँ किनारे की साइड से डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते हुए कागज़ में अच्छे से ज्वाइंट कर लेंगे। अब हमें इस डिज़ाइन के लंबाई के बराबर आस्तीन का कपड़ा लेना है। ये देखिए, जितना हमारा डिज़ाइन का लंबाई था उतना ही हमारा आस्तीन की लंबाई है। इसकी चौड़ाई एक साइड से हमने छः इंच ली है। आस्तीन के कपड़े को दो भागों में ऐसे कट कर लेंगे। अब हम एक लंबा सा कपड़ा फोल्ड करके यहाँ पर लगाएंगे और एक बराबर में यहाँ किनारे की साइड में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके अंदर की तरफ कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और ऊपर की साइड से सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हमें धागे को कट कर लेना है और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। बिल्कुल इसी तरीके से जो हमारे आस्तीन का दूसरा टुकड़ा है उसमें भी हमें ऐसी पतली पाइपिंग बना लेनी है। अब जो हमारा डिज़ाइन है वो लेंगे। डिज़ाइन के किनारे की साइड में आस्तीन के कपड़े को ऐसे लगाएंगे और यहाँ से एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय कपड़े को थोड़ा टाइटली खींचिएगा, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। अब हम डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, डिज़ाइन के दोनों साइड में हमने आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लिया है। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे जिसकी चौड़ाई हमने दो इंच ली है। इस कपड़े को हमें यहाँ नीचे की साइड में ऐसे लगाना है और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। अब हम यहाँ से कपड़े को सीधा करके ऐसे फोल्ड करेंगे और ऊपर की साइड से एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें, फोल्ड किया हुआ कपड़ा एक साइज में होना चाहिए, कहीं चौड़ा और कहीं पतला नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए, नीचे की साइड में हमने चौड़ी पट्टी लगा ली है। चौड़ी पट्टी लगाने के बाद अब हमें शर्ट का बटन लेना है। शर्ट के बटन को हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे और धागे की मदद से कपड़े को हम अच्छे से लॉक कर देंगे। यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे और डिज़ाइन के बीच-बीच में हम ऐसे बटन लगा देंगे। तो ये देखिए, हमने डिज़ाइन के बीच-बीच में बटन लगा ली है। डिज़ाइन के पीछे की साइड से कागज़ को निकाल लेना है। कागज़ को निकालने के बाद हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट हुआ। आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। Thanks for watching.